हेलो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ कि हमारे पास जो XRD पर हम सैंपल करते हैं तो उसके लिए कुछ जुरूरी चीजे होती हैं जैसे कि सैंपल होल्डर हो गया या जो भी चीजे सैंपल प्रेपरेशन के लिए जो भी चीजे हमें चाहिए होती हैं उन सबी के बारे में आपको मैं बताऊंगे इस वीडियो में ठीक है तो फर्स्ट हम स्टार्ट करते हैं इससे यह इसमें इसको हम क्यों यूज करते हैं बिसिकली हमारे पास जो XRD होती है वह पावडर सैंपलिंग के लिए ठीक है बट सम टाइम क्या होता है कि हमारे पास सेंपल जाते हैं वह बहुत तरह से मतलब exactly powder form में नहीं आते हैं और वह crystalline होते हैं तो उसको क्या है कि हमें बिल्कुल powder करने के लिए हम इसकी यूज करते हैं इसमें सेम ऐसे रखना है उसको तब तक हमने करना है जब तक वह बिल्कुल powder form में नहीं आ जाता ठीज तो यह वस उ सेंपल लगाते हो उसको exactly clean साफ करने के लिए हम tissue paper के यूज करते हैं with the help of alcohol ठीक है यह इसमें आप देखोगे यह alcohol है और इससे इसके drops लेके और tissue paper पर फिर हम अपनी सेंपल होल्डर को साफ करते हैं ठीक है अब यहाँ पे है यह है मेरे पास clay clay कभी यूज करते हैं जब हमने thin film type के samples करने होते हैं या बहुत ही small particle की XRD करनी होती है तो उसको sample holder पे exact way से लगाने के लिए हम clay की use करते हैं इसको बहुत थोड़ा सा use करना होते है एक्दम थोड़ा सा part इसका जरूरत के according जितने में हमारा sample exactly वहाँ पे hold हो जाए उतना सा हम इसमें से use करते हैं ठीक है तो sample को exactly उसकी holder पे exactly उसके place पे लगाने के लिए है क्योंकि thin film को आप touch नहीं कर सकते हो अगर आप उसको touch कर थिन film में basically coating होती है या कोई भी sample है जिसमें coating की हो चाहे वो solid form में हो या जैसे भी हो आप उसको touch नहीं कर सकते हो हाथ से अधरवाइस उसकी coating जो है वो destroy हो जाती है यह अधर है इंस्रूमेंट यह भी हम जैसे samples को निकालने के लिए और उसको hold करने exactly fill करने के लिए यूज करते हैं sample holders पे यह other sides को clean करने के लिए brush है यह simple तीक है यह बहुत important चीज है यह क्या होता है अपने पास यह coin होती है इसको यह silicon coin होती है और इसकी खूबी क्या है यह zero background होती है जैसे आप देखोगे जितना यह थोड़ा सा space है यहाँ पर इस पर coin पर तो हम क्या करते हैं जो भी अपने पास sample होता है उसको exactly इस place पर set करते है ठीक है इससे ज्यादा नहीं होना चाहिए इससे कम नहीं होना चाह सब्सक्राइब को सर्फिस को मैच कर लें ठीक है और यह ब्रश बेसिकली इसको जैसे हमने बीच में sample लगा है यहाँ इस एरिया में sample रखते हैं और जो यह साइट वाला एरिया है इस सब को clean करने के लिए brush यूज करते हैं ठीक है अब हमारे पास मैं बताती हूँ यह है यह है यह क्या चीज है यह glass slide है और इसको क्या करते हैं जब हम यहाँ पे powder वाला sample रखते हैं middle में तो इसको हम ऐसे रखके exact exact उसको similar match करने के लिए इसको बहुत कम chemical है तो उसको test करने के लिए आप यह slides की यूज कर सकते हो इस पे रखके आप simple machine के साथ इसको लगा सकते हो ठीक है तो यह था coin यह भी है samples को exact निकालने के लिए या arrange करने के लिए second instrument है यह यह है जो बहुत जादे मतलब crystalline अगर आपके पास sample हो तो उसको आप ऐसे करके उसको powder form में convert कर सकते हो यह भी उसके लिए इस होता है ठीक है फिर हमारे पास आता है sample holder यह देखो आप sample holder रहे है यह ऐसे fixed है इसको set किया है तो हम sample क्या करते है इसके पूरे इस area को पहले फिल करते है sample से then फिर हम इस slide से इसको भी maintain करेंगे proper वेसे की सही तरीके से आजाए ठीक है और जब हम इसको clean करते हैं तो इसको यहां से निकालना ही होती है जैसे कि यह है एक मेरे पास sample है जिसमें हमने इसके base को अलग किया है यह इ एक्जेट साफ हो फिर हमारे पास है ये ये हमारे पास है बटर पेपर यह सारी बटर पेपर है क्या होता है कि जो अगर आप john simple paper use करते हो या कुछ और use करते हो तो क्या होता है कि हमारे sample एक तो बहुत कम होते हैं पहले ही बहुत कम होते हैं बहुत कोसली होने के वज़े से सेंपल्स कम होते हैं तो अगर आप बटर पेपर यूज करते हो यह क्या होता है कि बहुत है और लास्ट वन यह चीज़ है इसको भी हम यूज़ करते हैं कि सेंपल हमारा प्रॉपर वे से हो कुछ इधर उधर चीज़े ना हो या बिखरे ना जिसे यह है यहां पर आप सेंपल लगाओगे यह वली एरिये को पूरा इससे प्रॉपर वे से क्लीन करोगे तो यह कुछ सेंपल को अपनी मशीन के साथ रख पाते हैं तो आज की वीडियो में बस इतना ही अगर आपको इसके रिगाडिंग की कोई चीज नहीं पता लगी कोई डाउट है या कुछ है तो आप कमेंट करके मेरे से पूर सकते हो तैंक यू